हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि यार आप सब लोग ठीक होंगे। और ये हमारी वीडियो जो कि इंजीनियरिंग मटेरियल से रिलेटेड है काफ़ी दिनों बाद आ रही है, क्योंकि हम लोग यार काफ़ी बिज़ी थे और जिसकी वजह से हम वीडियो शूट नहीं कर पा रहे थे और ना ही स्क्रिप्ट लिख पा रहे थे किसी वीडियो के ऊपर। तो आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूँ काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, क्योंकि इसके अंदर हम आपको बताने वाले हैं इंजीनियरिंग से रिलेटेड एक ऐसी मशीन के बारे में जो कि काफ़ी यूज़फुल है और इसी ज़माने में नहीं बल्कि ये हिस्ट्री में भी काफ़ी यूज़फुल रही है, क्योंकि इसका यूज़ जो है सेवनटीन सेंचुरी से किया जा रहा है और मॉडर्न टाइम में भी इस मशीन का काफ़ी यूज़ किया जाता है। तो आइए सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन के बारे में जानते हैं। lathe machine को सारे मैकेनिकल मशीन की मदर यानी माँ कहा जाता है, क्योंकि ये सबसे पहले पुराने मशीन टूल्स में से एक है। Lathe machine early sixteen hundred year में डेवलप हुआ था और इसका यूज़ ट्री के ट्रंक को सही शेप और साइज़ देने में हुआ था ताकि उससे और कोई यूज़फुल सामान बना सकें। इस मशीन के थोड़े डेवलपमेंट के बाद इस मशीन में एक एल ए टी एच यानी कि लेथ नाम के वुडन स्ट्रिप को यूज़ करा था ताकि जॉब मटेरियल को स्टेबलाइज कर सके। इसी वजह से इस मशीन का नाम लेथ पड़ गया। सबसे पहला modern lathe machine seventeen ninety seven year में डेवलप हुआ। तो आइए दोस्तों, इसका ऊपर ऊपर से पहले हम फंक्शन जान लेते हैं कि lathe machine का फंक्शन क्या होता है। तो अगर मैं मोटी बात करूं तो lathe machine का काम वर्क पीस में से मेटल रिमूव करना है ताकि उसे डिज़ायर्ड शेप और साइज़ दे सकें। और अगर मैं पतली बात करूं तो जॉब पीस को पहले lathe machine में अच्छे से सिक्योर करके उसे कटिंग टूल की मदद से मेटल रिमूव करा जाता है। प्रॉपर कटिंग के लिए कटिंग टूल की हार्डनेस हमारे जॉब पीस से ज़्यादा होनी चाहिए। इस जॉब पीस को रिजिडली सिक्योर करके प्रोग्रेसिवली lathe machine में फीड करना होता है। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं lathe machine के पार्ट्स के बारे में, क्योंकि lathe machine के पार्ट्स के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो इस वजह से क्योंकि जब हम जॉब मटेरियल पर वर्क करेंगे तो आप लोगों से इसके पार्ट्स के बारे में आना चाहिए अगर आपको अच्छा जॉब वर्क करना है। तो lathe machine के टाइप्स जानने से पहले हम जानेंगे इसके जनरल पार्ट्स के बारे में और उनके फंक्शन के बारे में, क्योंकि इन्हीं पार्ट्स के हिसाब से lathe machine क्लासीफाई होते हैं। ये जो आप डायग्राम स्क्रीन पर देख सकते हैं ये एक जनरल lathe machine है। तो आप मिड लेफ्ट में देख सकते हैं एक पार्ट है बेड। तो लेथ बेड lathe machine का बेस फॉर्म करता है। इस लेथ बेड के ऊपर कैरेज रेस्ट करता है और आइदर साइड में आप लोग देख सकते हैं कि टेल स्टॉक और हेड स्टॉक रेस्ट करता है।
और स्लाइड भी कर सकता है। Lathe bed lathe machine का मेन गाइडिंग पार्ट होता है, तो आप इसी से समझ सकते हैं कि कितना इम्पोर्टेंट पार्ट है ये। तो लेथ बेड को कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करनी होती हैं, जैसे आप इन कंडीशन को अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, मैं पॉइंट वाइज आपको बताता हूँ। तो पहली कंडीशन ये है कि लेथ बेड का बहुत रिजिड होना ज़रूरी है ताकि वो मेटल कटिंग फोर्स को झेल सके, जो कि टूल पोस्ट और कैरेज से जॉब को शेप देते वक्त ट्रांसमिट हो सकता है। तो दोस्तों दूसरा पॉइंट यह है कि लेथ बेड की डेप्थ और विड्थ बहुत ज़्यादा होनी चाहिए ताकि वाइब्रेशंस को ये ईज़िली एब्जॉर्ब कर ले और हमारे वर्क पीस में कोई इफ़ेक्ट ना आए इसका। तो इसका दोस्तों तीसरा पॉइंट ये है कि जॉब को शेप देते वक्त उस पर दो फोर्सेस एक्ट होते हैं, पहला कटिंग टूल पर डाउनवर्ड फोर्स और दूसरा कटिंग टूल पे एक हॉरिजॉन्टल फोर्स जिसकी डायरेक्शन होती है अवे फ्रॉम वर्क पीस। तो इन दो फोर्सेस के रिजल्टिंग जो ट्विस्टिंग स्ट्रेस आएगा इन्हें ओवरकम करने के लायक होना चाहिए हमारा लेथ बेड। इन फोर्सेस को दो तरीके से ओवरकम कर सकते हैं। उसमें पहला तरीका यह है box section lathe bed use करके, दूसरा लेथ बेड्स में डायगोनल रिब्स को यूज़ करके। तो दोस्तों ये थी तीनों कंडीशन जो लेथ बेड को सेटिस्फाई करनी चाहिए। अब हम बात करते हैं दूसरी कि लेथ बेड के मटेरियल में high compressive strength, resistance to wear, good vibration absorber, ये सब प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। कास्ट आयरन का alloy with nickel and chromium इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें ये सारे प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो आइए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको अब अगले पार्ट के बारे में जिसका नाम है head stock. Head stock lathe bed के लेफ्ट पोजीशन से परमानेंटली फिक्स्ड होता है। इसका मेन काम होता है वर्क पीस को अलग अलग स्पीड में रोटेट करवाना, मतलब रोटेशन के स्पीड को कंट्रोल करना। हेड स्टॉक के एक्चुअल में दो पार्ट्स होते हैं, पहला हेड स्टॉक स्पिंडल और दूसरा वेरिएबल स्पीड सिलेक्टर। ये दोनों पार्ट्स हेड स्टॉक कास्टिंग के अंदर हाउस्ड होते हैं। हेड स्टॉक स्पिंडल कार्बन या निकल और क्रोम स्टील का होता है। इसका डायमीटर बड़ा रखा जाता है ताकि ये बेंडिंग को रेजिस्ट कर सके। Head stock spindle head stock casting की हेल्प से रोटेट करता है। दोस्तों lathe machine का अलग अलग स्पीड से रोटेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि सबसे एफिशिएंट तरीके से हम वर्क पीस को शेप दे सकें। स्पीड बहुत से फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे वर्क पीस का मटेरियल का टाइप, कटिंग टूल मटेरियल का टाइप, और जैसे अगर हार्ड मटेरियल हम यूज़ करते हैं जैसे टंगस्टन कार्बाइड, तो स्पिंडल की स्पीड बढ़ानी होती है। तो तीन मेन तरीके होते हैं स्पीड कंट्रोल करने के। हम डिटेल में नहीं जाएंगे, बस ऊपर ऊपर से इन्हें डिस्कस करेंगे। जिसमें पहला तरीका ये होता है कि हेड स्टॉक स्पिंडल में बैक गियर यूज़ करके, दूसरा होता है क्लच और स्लाइडिंग गियर को यूज़ करके, और दोस्तों तीसरा तरीका इसका ये है कि वेरिएबल स्पीड मोटर से हम यूज़ करके स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसके अगले पार्ट के बारे में, जिसका नाम है टेल स्टॉक। टेल स्टॉक को लूज हेड स्टॉक भी बोलते हैं। इसके दो मेन यूज़ हैं। पहला, ये वर्क पीस के दूसरे साइड को रिजिडली सपोर्ट करने में मदद करता है। दूसरा, ये कटिंग टूल को अपने पोजीशन में होल्ड करता है ताकि कटिंग करते वक्त टूल मूव ना करे। टूल की करेक्ट पोजीशन सेट करने के लिए हम टेल स्टॉक बॉडी को थोड़ा बहुत आगे या पीछे की तरफ स्लाइड कर सकते हैं। टेल स्टॉक बॉडी में टेल स्टॉक स्पिंडल भी होता है जिस पे हम कटिंग टूल को लगा सकते हैं। अगर टूल को थोड़ा बहुत अंदर या बाहर निकालना हो तो हम टेल स्टॉक के हैंड व्हील का यूज़ कर सकते हैं। क्लॉकवाइज मोशन में हैंड व्हील को मूव करें तो टूल आगे की तरफ मूव करेगा और एंटी क्लॉकवाइज मोशन में हैंड व्हील को मूव करें तो टूल पीछे की तरफ मूव करेगा। सारे नेसेसरी एडजस्टमेंट करने के बाद स्पिंडल को अपनी जगह पर फिक्स करने के लिए लॉकिंग बोल्ट को टाइट करना होता है। टेल स्टॉक के बाकी पार्ट्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों अब जानते हैं lathe machine के अगले पार्ट के बारे में, जिसका नाम है कैरेज। Lathe machine कैरेज का काम होता है कटिंग टूल को मूव, सपोर्ट और कंट्रोल करना। इसके पांच मेन पार्ट्स होते हैं। चलिए एक एक करके इनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहला पार्ट होता है सैडल। टूल पोस्ट और क्रॉस स्लाइड सैडल के ऊपर फिक्स्ड होता है। ये एक एच शेप का पार्ट होता है जो कि लेथ बेड के ऊपर स्लाइड कर सकता है। तो सैडल के बाद दूसरा पार्ट होता है इसका क्रॉस स्लाइड। क्रॉस स्लाइड में एक कास्टिंग होता है जिसकी मदद से वो सैडल से फिक्स होता है। क्रॉस स्लाइड के मूव करने के लिए हैंड व्हील के फीड स्क्रू को रोटेट करा जाता है। कैरेज का तीसरा पार्ट होता है compound rest. Compound rest cross slide के ऊपर फिक्स्ड होता है। इसके सर्कुलर बेस पे एंगल्स मार्क्ड होते हैं ताकि एंगुलर कटिंग करने में मदद कर सके। करेक्ट एंगल सेट करने के बाद इसे स्क्रूज की मदद से अपने पोजीशन पे लॉक कर सकते हैं। कैरेज का चौथा पार्ट होता है टूल पोस्ट। ये कंपाउंड रेस्ट के ऊपर फिक्स्ड होता है, जैसा कि आप नाम से पता कर सकते हैं। इस पे हमारे कटिंग टूल फिक्स्ड होता है और इसी से हम अपने टूल की पोजीशन को सेट कर सकते हैं। टूल पोस्ट चार तरह के होते हैं।
पहला सिंगल स्क्रू टूल पोस्ट, दूसरा फोर बट टूल पोस्ट, तीसरा ओपन स्लाइड टूल पोस्ट और चौथा फोर वे टूल पोस्ट। और कैरेज का पांचवा पार्ट होता है एप्रन। ये सैडल से फिक्स्ड होता है। इसमें गियर, क्लच और लीवर होता है जिससे हम कैरेज को मूव कर सकें। एप्रन हैंडल व्हील की मदद से हम कैरेज को आगे या पीछे मूव कर सकते हैं। चलिए अब ले चलते हैं आपको lathe machine के अगले पार्ट के बारे में, जिसका नाम है फीड मैकेनिज्म। lathe machine के पास तीन तरह के फीड्स होते हैं। पहला लॉन्गिट्यूडनल फीड, दूसरा क्रॉस फीड, तीसरा एंगुलर फीड। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ रहा होगा वो ये होगा, फीड कहते किसे हैं? तो जान लेते हैं इसके बारे में। कटिंग टूल के रिलेटिव मूवमेंट को फीड कहते हैं। टूल के लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट यानी आगे और पीछे लेथ के एक्सिस के पैरेलल मूवमेंट को लॉन्गिट्यूडनल फीड कहते हैं। टूल लेथ एक्सिस के नब्बे डिग्री या वर्टिकली मूव करे तो उसे कहते हैं क्रॉस फीड। और जब टूल को और किसी पर्टिकुलर एंगल में कंपाउंड स्लाइड की मदद से मूव करें तो एंगुलर फीड कहते हैं। हेड स्टॉक स्पिंडल से कैरेज तक मूवमेंट को ट्रांसमिट करने के लिए चार मेन मैकेनिज्म होते हैं। पहला एंड ऑफ बेड गियरिंग, दूसरा फीड गियर बॉक्स, तीसरा feed rod and lead screw और चौथा एप्रन मैकेनिज्म। हम इन मैकेनिज्म के डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम इसके बारे में भी वीडियो बनाएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और उसके बराबर में जो आप देख सकते हैं घंटी, उसको ज़रूर प्रेस करिए ताकि आप अगले नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। तो आइए दोस्तों जानते हैं lathe machine के अगले पार्ट के बारे में, जिसका नाम है thread cutting mechanism. Thread cutting यानी आप लोगों ने देखा होगा स्क्रू में जो पैटर्न होता है उसे कहते हैं थ्रेड्स। lathe machine के लीड स्क्रू के रोटेशन से हम वर्क पीस पर स्क्रू थ्रेड्स फॉर्म कर सकते हैं। स्क्रू थ्रेड बनाने के लिए हाफ नट मैकेनिज्म का यूज़ होता है। तो आइए जानते हैं lathe machine के अगले पार्ट के बारे में, जिसका नाम है lathe accessories and attachments. Lathe accessories का काम वर्क पीस को होल्ड या सपोर्ट करना और टूल को होल्ड करना होता है। बहुत तरह के लेथ एसेसरीज़ हो सकते हैं, जैसे catch plates, carrier, chuck, face plates, angle plate और मेंडल वगैरह। लेथ अटैचमेंट स्पेसिफिक पर्पस के हिसाब से बनाए जाते हैं। लेथ अटैचमेंट बहुत तरह के होते हैं, जैसे stops, ball turning nest, chasing dial, cutter, turret, crank pin वगैरह। हम इस वीडियो में लेथ एसेसरीज़ के बारे में डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन कुछ एसेसरीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए इसके बारे में जानते हैं, क्योंकि ये अगले टॉपिक्स में बहुत काम आएंगे। आइए मैं आपको मेन मेन एसेसरीज़ के बारे में बता देता हूँ, जिसमें सबसे पहला है लेथ सेंटर। लेथ सेंटर कुछ नहीं है बल्कि ये सिर्फ एक ऐसा टूल है जिसकी मदद से हम अपने वर्क पीस को lathe machine में बहुत एक्यूरेटली अपने वर्क पीस के सेंटर एक्सिस पर होल्ड कर सकते हैं।
ये टूल ज़्यादा लंबे वर्क पीस को स्टेबलाइज करने में भी मदद करता है। बहुत तरह के लेथ सेंटर्स अवेलेबल हैं। जो most commonly used lathe centre हैं उसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आइए देवियों सज्जनों जानते हैं अगली एसेसरीज़ के बारे में, जिसका नाम है चक। चक एक ऐसा क्लैंपिंग या फिर होल्डिंग टूल है जिससे हम रेडियल सिमेट्री वाले ऑब्जेक्ट्स जैसे सिलेंडर को होल्ड करके उस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। Lathe machine में चक स्पिंडल के ऊपर फिक्स्ड होता है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग भूले नहीं होंगे कि स्पिंडल मेन रोटेटिंग पार्ट है lathe machine का, जो कि हेड स्टॉक पर माउंटेड होता है। और दोस्तों चक्स जो है वो टोटल सात तरह का होता है, जो कि मैं आपको बताता हूँ पॉइंट टू पॉइंट। पहला फोर जॉ इंडिपेंडेंट चक, दूसरा थ्री जॉ यूनिवर्सल चक, तीसरा हाइड्रोलिक ऑपरेटेड चक, चौथा मैग्नेटिक चक, पांचवा कॉम्बिनेशन चक, छठा कलेक्ट चक और सातवां ड्रिल ड्रिल चक। हम इनको डिटेल में इस वीडियो में नहीं जानेंगे, लेकिन अगर आपको जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, क्योंकि आपको ही फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों अगली एसेसरीज़ का नाम है मैंड्रिल। मैंड्रिल एक ऐसा लेथ एसेसरी है जो कि हॉलो वर्क पीस को रोटेट और होल्ड करने में मदद करता है। मैंड्रिल एक लंबे मेटल रॉड जैसा दिखता है। इससे हम अपने वर्क पीस के आउटर डायमीटर को एक्यूरेटली मेज़र करके उस पर रिक्वायर्ड ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। दोस्तों अगली एसेसरीज़ का नाम है फेस प्लेट। फेस प्लेट एक सर्कुलर शेप का होल्डिंग टूल है। ये उस जगह काम आता है जब हम चक या फिर लेथ सेंटर से हमारे वर्क पीस को होल्ड ना कर पाएँ। ये मेटालिक सर्कुलर डिस्क होता है। इसमें तीन तरह के होल्डिंग स्लॉट्स कट आउट होते हैं। पहला रेडियल स्लॉट, दूसरा प्लेन स्लॉट और तीसरा टी शेप स्लॉट। तो दोस्तों अगली एसेसरीज़ का नाम है एंगल प्लेट। एंगल प्लेट भी एक होल्डिंग टूल है। ये कास्ट आयरन का बना होता है। इसमें दो सरफेसेस होते हैं जो कि आपस में नब्बे डिग्री का एंगल बनाते हैं। दोनों सरफेसेस में फेस प्लेट की तरह होल्स और स्लॉट्स कट आउट होते हैं। ये उस जगह काम आता है जहाँ पर हमारे वर्क पीस के होल्डिंग सरफेस का हॉरिजॉन्टल होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमारी जितनी भी एसेसरीज़ थी पांच मेन मेन वो ख़त्म हो चुकी हैं और उसी के साथ साथ जो हमारे lathe machine के मेन मेन पार्ट्स थे वो भी ख़त्म हो गए हैं।
तो दोस्तों ये थी हमारी पहली वीडियो lathe machine के बारे में और हमारी अगली वीडियो आने वाली है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। इस वीडियो के अंदर हमने आपको जो है lathe machine के बारे में और उसकी एसेसरीज और उसका origin इन सब के बारे में बताया आपको। और अगली वीडियो में हम आपको बाय the way बताएंगे सारी इनके ऑपरेशन के बारे में और इनके जैसे इनके फीचर्स होते हैं और इनका जो पर कहाँ पर ये अप्लाई होती हैं वो सब बताएंगे आपको।